शंकर होम्योपैथ Patna से आप लोगों से जुड़ रहा हूँ। नमस्कार। मेरे आज के एपिसोड का विषय है पुरुषों में होने वाला गंजापन, यानी male pattern baldness, या इसको एंड्रोजेनिक एलोपेशिया कह लें। अक्सर आप पाएंगे, जब आप सर्च करेंगे कहीं भी या किसी डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको सुनने को मिलेगा डीएचटी हार्मोन्स बढ़ गया है, हार्मोनल इम्बैलेंस हो गया है, एंड्रोजन हार्मोन्स बढ़ गया है, जिसके कारण हेयर फॉलिकल्स मर रहे हैं, बाल पतले हो रहे हैं और उसके बाद पूर्णतया झड़ जा रहे हैं, जिसके कारण male pattern baldness देखने को मिलता है। Male pattern baldness का मतलब हुआ एम शेप में आपके सर के बालों का आगे से झरना और पीछे जो ये एरिया है इसमें गंजापन आ जाना। आगे से एम शेप में झड़ता है और बीच में गंजापन रहता है और चारों तरफ बाल बचे रहते हैं। इसको male pattern baldness कहते हैं। परंतु जो कॉजेज बताए जा रहे हैं, DHT hormones, androgenic hormones, androgenic alopecia, ये सारे नाम जो दिए जा रहे हैं बालों के झरने का, और आनुवांशिक कॉजेज ही इसमें, जेनेटिक कॉजेज, आनुवांशिक कॉजेज ही इसके मुख्य वजह बताए जा रहे हैं। क्या ये सही है? अंशतः सही है, पूर्णतः नहीं। अंशतः तो सही है कि एक उम्र के बाद हार्मोनल इम्बैलेंस होता है और उसके कॉजेज जो होते हैं वो वंशानुगत होते हैं, परंतु आप इसके रिसीवर बन जाते हैं जब ये आप में लक्षण दिखाई देते हैं, परंतु कैरियर के रूप में आप इसको अपने अंदर नियंत्रित कर सकते हैं, डीएचटी हार्मोन्स को बढ़ने से रोक सकते हैं। जैसे कि जैसा कि आप जानते हैं कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स का टेन परसेंट हिस्सा ही डीएचटी में कन्वर्ट होना चाहिए, जो कि हमारे शरीर के सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक है। और इससे हमारी मांसपेशियां, हमारे मेल पार्ट्स, मेल ऑर्गन्स का डेवलपमेंट से लेकर बहुत सारी चीज़ों में, दाढ़ी मूछ और भी शरीर के अंदर जो स्किन है, बाल हैं, उसके सेहत के लिए डीएचटी हार्मोन्स ज़रूरी है एक लिमिट में। परंतु यही डीएचटी हार्मोन्स जब दस परसेंट टेस्टोस्टेरोन से ज़्यादा को कन्वर्ट करने लगता है शरीर डीएचटी हार्मोन्स में, तब ये क्या होता है कि हेयर रूट्स में बीमारियां पैदा करते हैं, वहाँ डंडा पैदा करते हैं, हेयर रूट्स को छोटे कर देते हैं, हेयर फॉलिकल्स मरने लगते हैं, वहाँ पर ब्लड सप्लाई और न्यूट्रिशन का सप्लाई बालों को नहीं मिलता है, जिसके कारण बाल झरने लगते हैं, पतला होते हैं, झर जाते हैं और पूर्णतः गंजापन पुरुषों में देखने को मिलता है। तो आनुवांशिक कॉज जो हैं, जेनेटिक कॉजेज जो हैं, वो सही हैं अपनी जगह पर, परंतु आप इसको रोक सकते हैं और इसके लिए कोई डीएचटी ब्लॉकर की ज़रूरत नहीं है। डीएचटी ब्लॉकर आपके शरीर में मौजूद है और वह है आपका लीवर। अगर आप अपने लीवर को स्वस्थ रखेंगे, वहाँ टॉक्सिन्स नहीं बढ़ने देंगे, वहाँ फैट नहीं बढ़ने देंगे, फैटी लीवर नहीं होगा, आपका एसजीपीटी बिलिरुबिन ठीक रहेगा, तो आप 50% केस में देखेंगे कि आपका बालों का झरना रुक जाएगा। जितनी क्षति हो गई है वो हो गई है, आगे नहीं होगा। क्षति को आप रोक सकते हैं, हेयर फॉल को रोक सकते हैं, अपने हेयर फॉलिकल्स को मरने से रोक सकते हैं, बाल को पतला होने से रोक सकते हैं, यदि आप सजग हों और इस तरह से आप अपने शरीर को ट्रीट करें, उसके एंडोजेनिक एक्सोजेनिक कॉजेज पे ध्यान दें कि आपका लीवर टॉक्सिक नहीं हो, आपके लीवर फैटी नहीं हो, आपका लीवर स्वस्थ हो, तो आपको डीएचटी ब्लॉकर की आवश्यकता नहीं है, आपका लीवर ही उसके लिए काफ़ी है। अब मैं कुछ दवाएं बता रहा हूँ जो आपके इस तरह के गंजापन को और आपके हेयर रूट्स को स्वस्थ रखेंगी और फिर से आपके बालों को लाने में सहयोग करेंगी। इन दवाओं के बाद मैं लीवर, इन सारी दवाओं को बताने के बाद मैं लीवर के पे भी आऊँगा कि लीवर को कैसे स्वस्थ रखना है जिससे कि आपके बाल, स्किन स्वस्थ दिखें। तो बालों के लिए सबसे जो पहली दवा है वो है लाइकोपोडियम 200। लाइकोपोडियम 200 की मात्रा लेनी है और दूसरी दवा लेनी है वाइसवार्डन 200। लाइकोपोडियम 200, वाइसवार्डन 200। आज आपने लाइकोपोडियम लिया तो कल वाइसवार्डन लेना है। मात्रा क्या होगी? चार बूंद। चार बूंद आज आपने लाइकोपोडियम लिया तो कल लेंगे वाइसवार्डन 200। चार चार बूंद की मात्रा अल्टरनेट डे विथ वाटर, थोड़े से पानी में दवा लेनी है। तीसरी दवा होगी सेलेनियम 30। सेलेनियम एक ऐसी उत्कृष्ट औषधि है जो आपके हार्मोन्स लेवल को मेंटेन करेगा। अगर डीएचटी बढ़ा हुआ उसको घटा देगा। इसमें ये ताकत है कि ये डीएचटी को घटा देगा आपके हर ऑर्गन पे जहाँ जहाँ डीएचटी का असर है, और ख़ासकर बालों के हेयर रूट्स के फॉलिकल्स को वो डैमेज कर रहा है, न्यूट्रिशन बालों को नहीं मिलने दे रहा है, उसमें जान लाने का काम करेगा सेलेनियम। सेलेनियम बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है बालों के लिए। तो आपको सेलेनियम कैसे लेना है, थर्टी पावर लें या इससे भी लो पोटेंसी मिल जाए सिक्स तो वो लें। Three drops twice a day, तीन बूंद की मात्रा सुबह शाम लेनी है हाफ कप पानी में। और इसके साथ लेना है लाइको और वाइसवार्डन को अल्टरनेट, आजकल लाइको और वाइसवार्डन। और सेलेनियम, सेलेनियम लेना है सुबह शाम, तीन बूंद की मात्रा, तीन बूंद सुबह तीन बूंद शाम, थोड़े से पानी में। ये तीन दवाएं जो हैं अगर आप दो से तीन महीने यूज करेंगे, सारे हेयर रूट्स आपके जो बचे हुए हैं वो साफ़ हो जाएंगे। वहाँ से फिर बाल आने, और बाल अगर ज़्यादा थिक हो गए हों तो उनका हम ज़्यादा थिन हो गए हों, पतले हो गए हों, कमज़ोर हो गए हों, तो उनमें आप देखेंगे कि सुधार हो रहा है, बाल मोटे और तरोताज़ा दिखाई देने लगेंगे।
इसमें आप पेटेंट मेडिसिन भी जोड़ सकते हैं, अगर आपको तुरंत रिस्पॉन्स मिलने में देर हो रहा है तो आप दो दवाएं हैं, एक एडल जर्मनी की एडल नाइन और रिकवेक जर्मनी का आर एटी नाइन, दोनों में से आप एक दवा को यूज़ कीजिए इन दवाओं के साथ। दोनों दवाएं बहुत ही अच्छी हैं, बहुत ही कारगर हैं, एडल नाइन एडल कंपनी की और आर एटी नाइन रिकवेक जर्मनी की पेटेंट मेडिसिन। इसको लेना है पंद्रह बूंद तीन बार, पंद्रह बूंद तीन बार, हाफ हाफ कप पानी में, इन तीन दवाओं के साथ एक पेटेंट औषधि भी जोड़ सकते हैं तो आपका रिजल्ट बहुत फास्ट हो जाएगा। जो रिजल्ट दो महीने तीन महीने में मिलना है वो पंद्रह से महीने दिन के अंदर मिलना शुरू हो जाएगा। अब मैं बता रहा था कि लीवर अगर टॉक्सिक हो गया है, लीवर अगर फैटी हो गया, आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है, आपको एसिडिटी रहता है, आपको शरीर में कहीं ना कहीं इचिंग लीवर के प्रॉब्लम के कारण कभी ना कभी आता रहता है, आपके स्किन अस्वस्थ हो गए हैं, बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हेयर रूट्स में आ जाते हैं लीवर प्रॉब्लम से, तो ऐसे केस में आप क्या करेंगे, लीवर को लीवर को फिट रखने के लिए, लीवर के फिटनेस को बढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे, दो दवाएं मैं बता रहा हूँ, चेलिडोनियम क्यू, कार्डुअस क्यू। इसको आप अलग अलग भी ले सकते हैं, दस दस बूंद की मात्रा सुबह शाम एक एक कप पानी में। चेलिडोनियम सुबह शाम ten drops twice a day with water, लेकिन एक कप पानी में लीजिएगा क्योंकि ये मदर टिंचर है। दस बूंद की मात्रा सुबह शाम चेलिडोनियम एक कप पानी में, और दूसरा है कार्डस एम क्यू, ये भी दस बूंद की मात्रा सुबह शाम एक एक कप पानी में। इससे आपके लीवर की हर अस्वस्थता ठीक हो जाएगी, आपका लीवर फिट हो जाएगा और उसमें जितने भी टॉक्सिन्स या फैट्स डिपॉजिट हुए हैं वो निकल जाएंगे। और जब लीवर स्वस्थ होगा तो आपका बाल का स्वस्थ होना और डीएचटी हार्मोन्स का गिरना एकदम तय है। तो मैंने दो दवाएं बताई हैं, इन दवाओं के साथ आपको हेयर रूट्स को ठीक करने के लिए सेलेनियम लेना है बाईस बार्डन लाइकोपोडियम के साथ, और लीवर को ठीक करने के लिए लेना है सेलिडोनियम और कार्डस एम क्यू। इसके लेने से लीवर के टॉक्सिन्स निकल जाएंगे, फैट निकल जाएंगे। आपका लीवर डीएचटी हार्मोन्स को कंट्रोल करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। वो डीएचटी हार्मोन्स को ज़्यादा बढ़ने नहीं देगा बॉडी में, और ज़्यादा बढ़ेगा नहीं तो वो आपके हेयर रूट्स को डैमेज नहीं करेगा, और हेयर रूट्स डैमेज नहीं होंगे तो आपका male pattern baldness जो है वो कम जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे। कभी कभी देखने को मिलता है कि बहुत ज़्यादा डैंड्रफ आ गया है रूट्स में और आपके ऊपर से वो डैं जो है एसिडिक फंगी, जिसको लोग आमतौर पे डैंड्रफ डैंड्रफ कहते हैं, वो डैंड्रफ होता नहीं है। वैसे फंगस को आप जानने के लिए नाखून लगाएंगे तो नाखून की जड़ों में, नाखून के अगले हिस्से में वो गीला गीला सा फंगस जमा होगा और वो जिस एरिया में गिरेगा, फेस पे गिरेगा फेस पे पिंपल्स निकल जाएंगे, पीठ पे गिरेगा तो पीठ के अंदर दाने निकल जाएंगे, वो इतना गंदा होता है, जहाँ वो जाता है इन्फेक्शन पैदा करता है वो फंगस, वो हेयर रूट्स को बहुत डैमेज करता है। वैसे गीले फंगस के लिए, जिसको आम भाषा में लोग डैंड्रफ ही समझ लेते हैं, लेकिन वो डैंड्रफ होता नहीं है, तो उसको ठीक करने के लिए आप क्या करेंगे, अपने पूरे बाल के जड़ में कचलारिया क्यू, कचलारिया मदर टिंचर है, इसको खाना नहीं है, इसको लगाना है। कचलारिया मदर टिंचर को एक्सटर्नल यूज करेंगे हेयर रूट्स में, हर रात में लगाएंगे और अगले दिन पानी से धो लीजिए और शैम्पू करना तो शैम्पू कर लीजिए। कोचलारिया क्यू, कोचलारिया मदर टिंचर किसी अच्छी कंपनी का लेंगे और हर हेयर हेयर रूट्स में हर दिन इसको मलेंगे और मलने के बाद सुबह धो लेंगे। आपको देखेंगे कि महीना दिन के अंदर आपका डैंड्रफ खत्म हो गया और एसिडिक फंगी खत्म हो गया। अगर आपको डैंड्रफ नहीं है, फंगस नहीं है हेयर रूट्स में, हेयर रूट्स आपके क्लियर और क्लीन हैं, फिर भी इस तरह का प्रॉब्लम आपको बना हुआ है male pattern baldness का, तो आपको मालिश करने के लिए, बालों को लगाने के लिए, बालों में लगाने के लिए दो दवाएं मैं बता रहा हूँ, जिससे आपकी बाल के जड़ों को मालिश करेंगे। मालिश करना, बालों के जड़ों, बाल के जड़ों को मसाज करना, बाल को ठीक करने के लिए, बाल के सेहत के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो उस केस में आपका कौन सा औषधि है होम्योपैथ में सबसे बहुत अच्छी दवा है होम्योपैथ में, बहुत ही सर्वोत्तम औषधि है, उसका नाम है जबोरंडी क्यू, जबोरंडी मदर टिंचर। जबोरंडी मदर टिंचर को कैसे लगाना है, अगर आप ऑयल के साथ लगाना चाह रहे हो तो एक चम्मच कोकोनट ऑयल में इसको टेन टू ट्वेंटी ड्रॉप्स मिला देंगे और उसको हेयर रूट्स में मालिश करेंगे। या आप तेल नहीं लगाना चाहते हो तो थोड़े से पानी में, एक चम्मच पानी में दस से पंद्रह बूंद की मात्रा डालकर और हेयर रूट में मालिश करेंगे सुबह शाम। और अगर आप जबरंडी की आपको नहीं मिल रहा हो किसी अच्छी कंपनी का, तो आप एच एस एल का बना हुआ एक आता है जबरंड लोशन, ये भी उतना ही कारगर है, ये भी मुख्यतः जबरंडी की ही है और लेकिन ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। जबरंड लोशन को भी, एच एस एल के जबरंड लोशन को भी हेयर रूट में मसाज करेंगे दस से पाँच, पाँच से दस मिनट सुबह शाम अच्छी तरह से मसाज करेंगे। इससे क्या होगा कि हेयर रूट्स क्लियर होंगे ऊपर से और नीचे से तो मैं आपको दवा बता ही दिया हूँ, उनको, उनके पोषण को बढ़ाने के लिए, बालों के पोषण को बढ़ाने के लिए, डी एच टी हार्मोन्स को कम करने के लिए, उन सब दवाओं को लेने के साथ साथ यदि आप जबरंडी क्यू या जबरंड लोशन को ऊपर से मालिश करते हैं, मसाज करते हैं, तो हेयर फॉलिकल्स तुरंत जिंदा होने शुरू हो जाएंगे और बालें आपकी बच जाएंगी। और अगर बाल गिर गए हों, झड़ गए हों, कमज़ोर हो गए हों, तो वहाँ भी आपको बालों को लाने में मदद मिलेगा। इन सारी दवाओं को लेने के बाद आपके बाल स्वस्थ हो जाएंगे। और डी एच टी हार्मोन्स को कंट्रोल करने के लिए मैंने सर्वोत्तम औषधि आपको बता दी है, सेलेनियम, वाइसवार्डन लाइकोपोडियम, और टेस्टोस्टेरोन को भी ये दवाएं बढ़ाती हैं। इन दवाओं को लेने से टेस्टोस्टेरोन बढ़ेगा, परंतु वो डी एच टी में कन्वर्ट नहीं होगा। टेस्टोस्टेरोन बॉडी में बढ़ेगा, परंतु वो डी एच टी हार्मोन्स में टेन परसेंट ही कन्वर्ट होगा, क्योंकि लीवर भी आपको उसमें सपोर्ट करेगा, मेरी दवाएं बताई हुई दवाएं भी सपोर्ट करेंगी और लीवर के टॉक्सिन्स को, फैट्स को रिलीज़ करेंगे तो ऑटोमेटिक D S T hormones body में बढ़ना कम हो जाएगा और जिससे आपके हेयर फॉलिकल्स तरोताज़ा हो जाएंगे, स्वस्थ हो जाएंगे, बाल मोटे और घने हो जाएंगे। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है हमारे समाज का, अतः इसको आप ज़रूर शेयर कीजिए, इस एपिसोड को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और फिर भी इन दवाओं को लेने के बाद आपको राहत नहीं मिल रहा हो या कोई भी प्रश्न हो इससे जुड़ा हुआ, तो आप मेरे इनबॉक्स में डालिए उसको, हम समुचित जवाब देने की कोशिश करेंगे। जय हिंद।